Hello everyone, स्वागत है आप सभी का एक और फैंटेसी प्रीव्यू में। आज हम बात करेंगे I C C cricket world cup warm up matches twenty twenty three के बारे में। क्या एक्सपेक्टेशंस हो सकती है आपकी from these warm up games, आप फैंटेसी कैसे अप्रोच कर सकते हो इन गेम्स में, क्या चीजें नहीं करनी है करनी है, सब कुछ बताऊंगा आपको। इंश्योर कि आप बेल आइकन हिट करें अभी के अभी, एंड अगर आपने लाइक बटन नहीं हिट किया तो अभी हिट कर लीजिए। ऑल्सो थोड़ा सा बैकग्राउंड नॉइज है, आज विसर्जन कर देना है तो प्लीज उस बात को एक्सक्यूज करिएगा। चलते हैं आज के प्रीव्यू की तरफ। तो स्टार्ट करेंगे with the warm up matches fixtures. कब होंगे गेम्स? बांग्लादेश वर्सेस श्रीलंका है उनतीस सितंबर को, न्यूजीलैंड पाकिस्तान, ऑस्ट्रेलिया नेदरलैंड्स, ये गेम्स भी है वही दिनों पे। उसके बाद है South Africa India Netherlands, South Africa Afghanistan, India England, England Bangladesh, Afghanistan Sri Lanka and Pakistan again. So quite a few games here आपको दिख रहे हैं ऑन your screen. And ये वार्म अप फिक्सचर्स का जो सेटअप जो होगा for the World Cup in India. तो ये हुआ वार्म अप्स का स्केड्यूल। अब चलते हैं क्या होता है वार्म अप्स के रूल्स एंड क्या चीजें नहीं होंगी। तो वार्म अप मैचेस को एक इंटरनेशनल स्टेटस नहीं दिया जाता है, ना दिया जाता है इन्हें एक लिस्ट ए गेम का स्टेटस। ये टोटली not counted है in the records of the players. Any eleven players are allowed to bat and bowl even outside the eleven, मतलब पंद्रह players are allowed to be used. And in most cases क्या होता है, जो इलेवन होती है मैच के पहले अनाउंस भी नहीं की जाती है। Only way to find if no eleven is announced is based on any pre game injury news. तो आपको न्यूज पे पूरी तरीके से ध्यान देना है, ये समझना है कि कौन से प्लेयर्स अवेलेबल हैं या नहीं, सोशल मीडिया, लोकल जर्नलिस्ट, यही से आपको इन्फॉर्मेशन मिलेंगी। कुछ टीम्स होती हैं जो इलेवन पहले अनाउंस कर देती हैं, उस केस में आप लकी हो। एल्स क्या होता है कि ग्यारह players are allowed to bat and ग्यारह players are allowed to bowl. वैसा ही होता है जनरली कि आपको ग्यारह कोई भी बैटर्स आपके स्क्वाड में से आप खिला सकते हो एंड ग्यारह कोई भी बॉलर्स डाल सकते हैं। Batters commonly retire out after getting enough of a hit in the middle. तो ऐसा बहुत बार आपको देखने को मिलेगा कि कोई प्लेयर ने सिक्सटी सेवेंटी मार दिए एंड फिर वो रिटायर आउट हो जाते हैं ताकि नेक्स्ट प्लेयर को वो प्रैक्टिस मिल पाए। समझिए क्या होगा ये सिचुएशन। समझिए कोहली खेल रहे हैं आज, दसवें ओवर में अंदर आए, may be thirty five forty over में बोल देंगे उन्हें कि अभी आप आ जाइए वापस अंदर ताकि फिनिशर्स को प्रैक्टिस करने का मौका मिले। Many important players do not play a role और play a very small role in these games. तो क्या होगा, समझिए कुलदीप आज एक एक्स फैक्टर है इंडियन बॉलिंग के लिए, तो वो क्या चाहेंगे कि इन बॉलर्स को वो छुपा कर रखें, ज्यादा नहीं यूज करें इन गेम में। अब ये टोटली प्रोबेबिलिटी एंड हमारे अजम्पशन पे है, ये न्यूज ओपनली नहीं दी जाती है, तो आपको इन बारे में बारे में सोचना पड़ेगा कि क्या चीजें ये छुपाना चाहते हैं, कौन से प्लेयर्स को ये प्री मैच इंजरी से बचाना चाहते हैं। समझिए बुमराह है, बुमराह को अब तीन मैचेस या दो मैचेस ये खेल चुके हैं ऑस्ट्रेलिया के सामने, हो सकता है कि एक वार्म अप मैच खेले, दूसरे वार्म अप मैच में बिल्कुल भी ना आए। तो हेंस आपको अपनी आंख कान सब खुले रखने हैं। सोशल मीडिया पे आपको न्यूज मिल जाएगी, मे बी कोई लोकल जर्नलिस्ट कुछ पोस्ट कर दे, मे बी ये प्लेयर आज नेट्स में हो या नहीं हो, यही सब चीजों से आप पकड़ पाओगे कि कौन से प्लेयर्स का खेलना ज्यादा।
याद रखिए कि आप हमारे साथ at the rate Fantasy Cric Pro पर जरूर जुड़िए ऑन टेलीग्राम एंड ट्विटर। अगर मुझे कोई final updates मिलती है on the squads, on the teams, any news मैं आपको बता दूंगा, शेयर कर दूंगा इन दोनों प्लेटफॉर्म्स पे। And remember to like, comment and share, subscribe जरूर करिएगा। जो टेलीग्राम का लिंक है इस वीडियो के पिन कमेंट में भी है एंड टॉप जो पहला लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वो भी वही है, तो वही से जुड़ेगा, सर्च करके मत जुड़िए, आज कुछ फेक चैनल्स भी है। ऑल्सो याद रखिए हम कोई पैसा नहीं लेते, कोई पेमेंट नहीं लेते, जो भी है इसी चैनल पे एंड बिल्कुल फ्री है, तो कोई भी स्कैम में मत फंसिए। तो अब आती है बात fantasy cricket and warm up matches, आप कैसे अप्रोच करेंगे। पहले तो try to be as prepared pre game. आप जाके जो सोशल मीडिया चैनल्स हैं इन टीम्स की वो जाके देखिए, कोई वेबसाइट है तो वहां जाके देखिए, कोई न्यूज अपडेट है, कोई प्रेस अपडेट है, उन चीजों को चेक करिए, वहीं से आपको न्यूज मिलेगी। अगर कोई इंजरी न्यूज है, अगर कोई मिसिंग प्लेयर है, अगर आप कोई लोकल जर्नलिस्ट को जानते हैं जो वहां पे ट्विटर पे पोस्ट कर, तो इन चीजों का जरूर ध्यान रखिएगा। एज जो लोकल जर्नलिस्ट है एंड जो प्लेयर, जो जर्नलिस्ट के पास एक्रेडिटेशन है वो पहले से ही ग्राउंड में रहते हैं, तो उन्हें वो चीजें कुछ स्पॉट हो जाती है। जैसे कोई प्लेयर अगर ग्राउंड पे नहीं आया हो, कोई प्लेयर अगर आज नहीं खेल रहा हो, उनको वो इन्फॉर्मेशन थोड़ी सी एडवांस में मिल सकती है। हेंस उनके ट्विटर पे जरूर ध्यान दीजिएगा। वापस मैं अपने ट्विटर पे सारी अपडेट्स बिल्कुल शेयर कर दूंगा। With all teams playing two warm matches, ऐसा भी होगा बहुत बार कि आपको कुछ हिंट मिल जाएगी। अब गेम वन में अगर कोई प्लेयर को अपॉर्चुनिटी मिल रही है तो ऐसा हो सकता है कि गेम टू में वो बिल्कुल भी आके ना खेले। अगर कोहली समझिए पहले गेम में अगर आके वो एक सेंचुरी मार दें तो हो सकता है कि सेकंड गेम में वो पूरी तरीके से रेस्ट हो जाए। सेम तरीके से अगर बुमराह ने एक पहले वाले गेम में बिल्कुल नहीं डाला तो हो सकता है कि वो दूसरे गेम में आके बॉलिंग कर जाए। तो इन बातों का ध्यान रखिएगा, यही छोटी छोटी चीजें हैं। एज हमको बहुत सारे प्रिजम्पशंस करने पड़ेंगे। आपको ऐसा सोचना है कि आप टीम मैनेजर के जैसे सोचिए या कोच के जैसे सोचिए या कैप्टन के जैसे कि क्या सोच रहे होंगे, क्या चल रहा होगा उनके मन में कि किस प्लेयर को उनको ज्यादा मौका देना है। हम वैसे भी ये चीजें करते हैं, बट फर्क क्या है, तब इलेवन अनाउंस रहती है। अब ऐसी अनसर्टेनिटी है कि इलेवन अनाउंस भी हो तो भी कोई प्लेयर बाहर से आ सकता है। ऑब्वियसली वो चीज अनलाइकली है, अगर अनाउंस्ड इलेवन है तो मे बी ना आए, बट बहुत सी ऐसी टीम्स होंगी जो इलेवन नहीं भी अनाउंस करेंगे। हेंस ये बात के लिए आपको प्रिपेयर्ड रहना है। Players don't get starting eleven points in these matches, इस बात का ध्यान रखिएगा। कोई भी बैकअप्स भी नहीं अलाउड है इन गेम्स में, आप जाके कोई भी बैकअप नहीं डाल सकते हो, ना ही कोई स्टार्टिंग इलेवन की पॉइंट्स मिलेंगी इन गेम्स में। You can use all the logical reasoning, आप ये सब चीजें सोच सकते हो जो मैंने बोला, एंड फिर भी हर चीज गलत निकल सकती है, ऐसा पॉसिबल है। तो हमारा काम क्या है कि हम सिर्फ सोच सकते हैं इन चीजों के बारे में एंड कुछ अजम्पशंस बना सकते हैं, एंड वो हिसाब से हम हमारी टीम्स बना सकते हैं। अब चलते हैं आगे की तरफ।
अब बहुत जल्द फैंटेसी में भी जी एस टी लगने वाला है, तो इंश्योर कि आप दोनों ऐप्स पे अभी के अभी रजिस्टर कर लें। Exchange twenty two and my master eleven, ये दोनों ऐप्स ने करंटली कहा हुआ है कि जी एस टी वो खुद भरेंगे, तो हेंस इन ऐप्स पे इंश्योर करें कि आप साइन अप कर लें। हमारा रेफर कोड है एफ सी पी एंड अपना जी एस टी इन ऐप्स पे बचाइए। प्लस इनके कुछ अच्छे ऑफर्स है जी एस टी आने से पहले, वो मैं आगे डिस्कस कर लूंगा। बट अब क्या करना है आपको इन वार्म अप मैचेस में, आपको अपॉर्चुनिटी ढूंढनी है इन this adversity. आप क्या कर सकते हो एंड क्या अपॉर्चुनिटी ढूंढ सकते हो। आपको पहली चीज तो mini G Ls and G Ls ही खेलनी है इन गेम्स में, वही आपका फोकस होना चाहिए। स्मॉल लीग्स को आप बिल्कुल भी हाथ मत लगाइए इन गेम्स में, एज अगर हमें नहीं पता कि कौन सा इलेवन उतरने वाला है पिच पे या कौन से प्लेयर्स को मौका मिलने वाला है, हम मैनेजमेंट में नहीं बैठे हैं, बहुत रिस्की है कि आप स्मॉल लीग्स खेलें। एंड एक चीज जो आपको जरूर करनी है, आप प्लेयर के परफॉर्मेंस पे फोकस करिए, कुछ क्यूज ढूंढने की कोशिश करिए। समझिए आज आप मैच देख रहे हैं, आपने टीवी पे देखा कि सूर्य कुमार यादव ने पंद्रह रन मारे, बट आपने देखा कि वो पंद्रह रन काफी अच्छे फ्लो में बने, तो यही चीजें आप जाके मेन इवेंट में क्यूज पकड़ के आगे लेकर जाइए, जिससे आपको हिंट्स मिल जाएंगी कि कौन से प्लेयर्स का क्या फॉर्म चल रहा है। मे बी आपको ये मैचेस में ना हेल्प करे, बट आगे के गेम्स में आपकी हेल्प जरूर हो जाएगी। उसके अलावा इंश्योर, जैसे मैंने कहा कुछ अच्छे ऑफर्स है यहाँ पे, लास्ट कुछ दिन ही है। अब अगर ये ऐप्स आपका जी एस टी भरेंगे, इसका ये भी मतलब है कि आगे ये ऑफर्स नहीं दे पाएंगे, तो इंश्योर कि आप ये ऑफर्स अभी के अभी उठा लें। Twenty percent real cash for all new users on your first deposit, and जो भी पुराने यूजर्स है उनको five percent real cash plus एक आईफोन जीतने का मौका। तो इंश्योर कि आप हमारे रेफर कोड से साइन अप करें, क्योंकि कुछ और भी स्पेशल है आप सबके लिए, वो आप मुझे ट्विटर पे डी एम कर सकते हो, वो भी आपको बता दूंगा, only for F C P users. तो ये रहे मेरे thoughts on this specific warm up matches का जो स्केड्यूल आने वाला है। मुझे लगता है you should play with caution in these games, ज्यादा मत खेलेगा, वैसे भी रिस्क ज्यादा होता है फैंटेसी में, इन गेम्स में रिस्क और भी बढ़ जाएगा। तो इंश्योर कि आप आराम से खेलें इन गेम्स में, ज्यादा मत खेलिए। आपका मेन एम क्या होना चाहिए, try to pick up player cues की कौन से प्लेयर्स का कैसा फ्लो लग रहा है इन these games, ताकि मेन इवेंट में आप वही चीजों को वापस अप्लाई कर पाओ। एंड अगर मुझे कोई प्लेयर न्यूज मिलती है, कोई भी इंफॉर्मेशन मिलती है, मैं आपको जरूर बता दूंगा ऑन टेलीग्राम। तो remember to join us there, and जल्दी मिलेंगे एक और प्रीव्यू के लिए। Thank you so much for tuning in.